हेलो एवरीवन, sk designer में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम छोटे बच्चों का बेबी फ्रॉक का कटिंग बताएंगे। आप पूरा वीडियो देखेंगे तो स्टेप बाय स्टेप सीख जाएंगे। जो स्क्रीन पे देख रहा है सेम उसी तरीके से। तो यहाँ पर देख लीजिए, हम दो मीटर का कपड़ा ले लिए। कपड़े को इस तरह से फैला लेना है और फैला के अच्छी तरीके से सेट कर लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से सेट करके डबल फोल्ड में रख लेना है। डबल फोल्ड को एक फोल्ड और कर लेना है। तो यहाँ पर टोटल चार फोल्ड हो चुका है। ये देख लीजिए इस तरीके से ऊपर की तरफ से कपड़ा घट बढ़ है तो यहाँ पर एक सीधा लाइन खींच लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका है। जहां से निशान लगाए वहां से एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। तो यहाँ पर कटिंग हो चुका है। कपड़े को चार फोल्ड में रख लेना है। तो यहाँ पर हमें लंबाई में नौ इंच पे निशान लगा लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से, और सीधा यहाँ से एक लाइन खींच लेना है। तो यहाँ पर निशान लग चुका है। ये देख लीजिए इस तरीके से। शोल्डर साढ़े पांच इंच पे निशान लगा लेना है। सेम इसी तरीके से नीचे की तरफ से भी साढ़े पांच इंच पे निशान लगा लेना है। आर्म होल हमें पांच इंच पे निशान लगा लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से, और इस तरफ से भी हमें निशान लगा लेना है। बीच में सवा एक इंच का निशान लगा लेना है और यहाँ पर गोलाई में शेप दे देना है। तो पहले हम आपको नाप के भी दिखा देते हैं। ये देख लीजिए सवा एक इंच है। अब यहाँ पर हम गोलाई में शेप दे देते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए आर्मोल पे निशान लग चुका है। अब हम गले दो इंच पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर बीच में पहले कपड़े को अच्छी तरीके से सेट कर लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए दो इंच पे हमें निशान लगा लेना है। गला नीचे की तरफ से तीन इंच पे निशान लगा लेना है। ऊपर की तरफ से दो इंच पे निशान लाए निशान लगाए हैं तो नीचे की तरफ से भी आपको दो इंच पे निशान लगा लेना है और यहाँ से गोलाई का शेप दे देना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका है। अब हम चौड़ाई की बात करते हैं तो कपड़े को चार फोल्ड में रखे हैं तो आठ इंच पे हम निशान लगा लिए हैं और नीचे की तरफ से कमर है सात इंच, एक इंच वहां से माइनस कर देना है। तो यहाँ पर निशान लग चुका है। अब जहां से हम निशान लगाए वहां से हमें कपड़े को कटिंग कर देना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर कटिंग हो चुका है ये दोनों पार्ट। ये देख लीजिए हम आपको खोल के दिखा देते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए दोनों पार्ट तैयार हो चुका है, आगे का और पीछे का। तो आगे का पार्ट हम बगल में रख लेंगे। यहाँ पर हम पीछे का पार्ट ले लिए। बीच में से हमें दो इंच पर निशान लगा लेना है और यहाँ से हमें कटिंग कर देना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर हुक लगाने के लिए दो इंच वह निशान लगा के कटिंग कर दिए हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए आगे का और पीछे का पार्ट एकदम कंप्लीट तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर देख लीजिए जितना कपड़ा सारा बचा था यहाँ पर हम ले लिए हैं।
और यहाँ पर सिंगल फोल्ड किए हैं। उसके बाद यहाँ पे हमें डबल फोल्ड में कर लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। ये देख लीजिए डबल फोल्ड हो चुका है। डबल फोल्ड को एक फोल्ड और कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा टोटल चार फोल्ड हो जाएगा। ये देख लीजिए इस तरीके से। हम आपको दिखा देते हैं। देख लीजिए चार फोल्ड में हम रख लिए हैं। अब हम ऊपर का पार्ट ले लिए हैं जो आगे का है। तो यहाँ पर एक इंच हमारा फिटिंग में जाएगा। तो यहाँ पर टोटल बच रहा है यहाँ पर हमारा सात इंच। टोटल आठ इंच कटिंग किए थे तो यहाँ पर हमारा सात इंच बचा है। और यहाँ पर हमें सवा चार चार इंच पे निशान लगा लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका है। अब हमें घेरे के लिए निशान लगा लेना है। तो यहाँ पर टोटल है साढ़े सत्रह इंच। ये देख लीजिए अब हमें ऊपर से नाप लेना है। तो यहाँ पर इसका घेरा बहुत अच्छी तरीके से आ जाता है। तो यहाँ पर टोटल बाईस इंच हो गया है। बाईस इंच पे आपको निशान लगा लेना है गोलाई में। अब यहाँ पर हमें गोलाई का शेप दे देना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका है। अब हम जहाँ से निशान लगाए हैं वहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देंगे, यहाँ से भी। तो यहाँ पर देख लीजिए कटिंग हो चुका है। एक्स्ट्रा कपड़े को बगल में रख लेना है। ये देख लीजिए इसका घेरा निकल चुका है, इसमें कोई जोड़ नहीं है। ये देख लीजिए दोनों तरफ से एकदम गोलाई में है। यहाँ पर हम ऊपर का पार्ट ले लिए इस तरह से। ये देख लीजिए ऊपर का पार्ट और घेरा निकल चुका है। ये देख लीजिए इस दोनों पार्ट को हम बगल में रख लेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए हम एक्स्ट्रा कपड़े को ले लिए हैं और कपड़े को डबल फोल्ड में रख लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर तीन इंच चौड़ाई पे निशान लगा लेना है और यहाँ पर कटिंग कर देना है। तो यहाँ पर कटिंग हो चुका है। एक्स्ट्रा पार्ट को हम बगल में रख लिए हैं और यहाँ पर देख लीजिए दो पार्ट निकल चुका है। तो ये बंधन है जो पीछे बांधा जाता है। तो टोटल कंप्लीट कटिंग हो चुका है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो देख लीजिए ये आगे का पार्ट हो चुका है और यह पीछे का पार्ट हो चुका है और यहाँ पर घेरा हो चुका है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख लीजिए कंप्लीट कटिंग हो चुका है। यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़ा जो है यहाँ पर हम रख दिए हैं। अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर।